देश के अधिकतर राज्यों में इस समय कड़ाके की सर्दी ने लोगों को अपनी जद में ले रखा है। भीषण सर्दी से बचने के लिए लोग हर जतन करते हैं, लेकिन ये जतन कई बार लोगों पर भारी भी पड़ जाते हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं Carbon Monoxide की। लोग सर्दी से बचने के लिए गर्म कपड़ों का तो उपयोग करते ही हैं, लेकिन रात में कड़ाके की सर्दी से बचने के लिए कई बार लोग अपने घरों में अंगीठी का उपयोग भी करते हैं। ये अंगीठी का उपयोग लोगों पर कई बार भारी पड़ चुका है। देश के अलग-अलग हिस्सों से कई बार ऐसे मामले सामने आ चुके हैं जिसमें अंगीठी के इस्तेमाल के चलते लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। जी हां, हम आपको आज बता रहे हैं कि किस तरीके से बंद कमरे में अंगीठी जलाना भारी पड़ सकता है, ये आपकी जान पर कैसे खतरा बन सकता है, आपके पूरे परिवार की जो इह लीला है उसको वो कैसे समाप्त कर सकता है। आपको बता दें कि समय-समय पर हम ऐसे मामले सुनते आए हैं कि बंद कमरे में अंगीठी जलाने से दो लोगों ने अपनी जान गंवाई, कहीं पर तीन लोगों ने अपनी जान गंवाई, तो कहीं पर गंभीर रूप से ये लोग जो घायल हैं वह हुए हैं। अब आपको बताते हैं कि इसका वजह क्या है। सर्दी से बचाव के लिए लोग अपने बंद कमरों में अंगीठी जलाते हैं, जिससे जो Carbon Monoxide है उसको बाहर जाने का रास्ता नहीं मिलता है और धीरे-धीरे ये जो Carbon Monoxide की गैस है ये बंद कमरे की ऑक्सीजन को पूरी तरीके से खत्म कर देती है। अंगीठी जलाकर लोग सो तो जाते हैं, लेकिन ऑक्सीजन की कमी के चलते उनके दम घुटने लगता है और नींद में सोते ही सोते वह जीवन भर की नींद में सो जाते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह है जो Carbon Monoxide है उसका जहरीली गैस होना। ये गैस नजर नहीं आती है और ना ही इससे इसका जो स्मेल है उससे लोगों को इसका पता पड़ता है। ऑक्सीजन को ये पूरी तरीके से खत्म कर देती है। राजस्थान के चूरू का ही एक मामला ऐसा था जिसमें एक परिवार के द्वारा कमरे में अंगीठी को रखकर सो गए। इसके चलते तीन लोगों ने अपनी जान गंवा दी। तो वहीं वाराणसी में भी एक मामला सामने आया था जिसमें पूरा का पूरा परिवार ही जो ये Carbon Monoxide है इसके चलते अपनी जान गंवा चुका था। पंजाब का भी एक ऐसा ही मामला सामने आया था, उसमें भी एक मजदूर परिवार था, वो बंद कमरे में अंगीठी जलाकर सो गया था, जिसके चलते चार लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी। डॉक्टर समय-समय पर ये जो जानकारी है ये साझा भी करते हैं, लोगों को अवेयर भी करते हैं कि बंद कमरे में कभी भी अंगीठी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अंगीठी में जो कोयला डाला जाता है, कोयला जलाया जाता है, वो Carbon Monoxide गैस बनाता है। ये Carbon Monoxide गैस को यदि बाहर निकलने की जगह नहीं मिलती है तो वो जो बंद कमरा होता है उसकी ऑक्सीजन को पूरी तरीके से खत्म कर देता है, जिसके चलते लोगों का दम घुट जाता है। इसके साथ ही सर्दी से बचाव के लिए जब कमरे को पूरा, पूरी तरीके से बंद किया जाता है तो इस दौरान बाहर से आने वाली ऑक्सीजन भी बंद कमरे में नहीं आ सकती है, जिसके चलते भी लोगों का दम घुट जाता है। ऐसे में यदि इस कड़ाके की सर्दी में आप बचना चाहते हैं, सर्दी से तो बचना ही है, साथ ही अपनी जो जीवन है उसको भी लंबा खींचना है, तो आप बंद कमरे में जो अंगीठी है उसका इस्तेमाल ना करें। यदि आप सर्दी से बचाव के लिए कमरे में अंगीठी का इस्तेमाल करते हैं तो ऐसी परिस्थिति में आपको गेट खुला रखना होगा, आपको खिड़कियां भी खुली रखनी होगी, जिससे Carbon Monoxide को बाहर जाने का रास्ता मिल सके, साथ ही जो कमरे का ऑक्सीजन लेवल है वह भी बरकरार रहे। ऐसे में कड़ाके की सर्दी से बचिए, Carbon Monoxide जो है उसको कमरे में ज्यादा ना बनने दें, सर्दी से बचाव कीजिए, लेकिन ये बचाव ऐसा भी ना हो जो आपके जीवन पर संकट खड़ा कर दे। इसलिए the Nagari news की ओर से आप सभी लोगों से अपील है कि सर्दी से बचाव के लिए कभी भी बंद कमरे में अंगीठी न जलाएं। आप देख रहे हैं the Nagari news, मैं हूं ललित वर्मा।